तो बहुत ज़्यादा परेशान है ना बच्चों कि कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम अब देना पड़ेगा, मैम हमारी कंपार्टमेंट आ गई, पता नहीं क्या होगा, है ना। तो बेटा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मैं आपको यहाँ पे एक सीक्रेट टिप बताने के लिए आई हूँ जिससे कि आप कंपार्टमेंट के एग्ज़ाम को बहुत आराम से क्रैक कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो के एंड तक बने रहे। जय Shri Shyam everyone, welcome to class twelve grooming education, this is Sakshi Dua. तो यहाँ पर मैं आपको एक गोल्डन टिप बताने वाली हूँ, एक गोल्डन टिप एंड ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि आप अपने कंपार्टमेंट का एग्जाम बहुत इजीली क्लियर कर पाएंगे। तो आइए मूव करते हैं। देखिए टिप्स मेरे पास बहुत सारी हैं, लास्ट में एक सीक्रेट टिप बताऊंगी, उससे पहले बाकी टिप्स भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी देखते हुए चलते हैं। तो देखिए बेटा, आपकी किसी भी सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट का एग्जाम आपको देना है, अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में अपने कंपार्टमेंट का एग्जाम देना है तो यही सारी टिप्स काम करेंगी, ठीक है। चाहे वो मैथ्स का देना है आपको, या अकाउंट्स का देना है, या इकोनॉमिक्स का देना है, या इंग्लिश का देना है, व्हाटएवर। तो आइए बेटा देखते हैं सबसे पहले ट्यूशन क्लासेस। अब ये ट्यूशन क्लासेस क्या है? ये ये है कि आप पहले अपने आप को इस टाइम पे एनालाइज करो कि आपकी जो कंपार्टमेंट आई है वो किस वजह से आई है। कई बार ऐसा होता है कि आपने सारा कुछ कंटेंट वगैरह देखा था, बट आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब थी, आप आंसर शीट में कुछ लिख नहीं पाए, है ना, और आंसर शीट ब्लैंक छोड़कर आ गए कि पेपर के टाइम पे बहुत ज़्यादा तबीयत खराब थी, या आप एब्सेंट हो गए, है ना, इस वजह से, या फिर कुछ और आपकी प्रॉब्लम रही, लेकिन आपने पूरे साल उस सब्जेक्ट को पढ़ा है, बट अनफॉर्चुनेटली उस एग्जाम डे पे कुछ ना कुछ गलत हुआ आपके साथ कि आप ठीक से आंसर्स लिख नहीं पाए, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़। दूसरी, वो बच्चे जिन्होंने सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा लाइटली लिया था थ्रू आउट द ईयर, जिन्होंने सोचा था एंड में करेंगे और बस इसको पास कर लेंगे, है ना, और अब आ गई कंपार्टमेंट, क्योंकि सब्जेक्ट को क्या लिया था, लाइटली लिया था, तो यानी कि उनका तो बेस भी क्लियर नहीं होगा, उन्हें तो कंटेंट भी अच्छे से नहीं पता होगा कि कौन से चैप्टर में क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा सबसे पहले आप अपने आप को एनालाइज करिए कि रीजन क्या रह गया कि मेरी कंपार्टमेंट आ गई, ठीक है। अगर आपको रह लग अगर आपको लग रहा है कि आप सेल्फ स्टडी करके, जैसे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो मैंने बोला कि उनकी तबीयत खराब हो गई, एग्जाम डे पे कुछ अनफॉर्चुनेट हो गया, जबकि वो पूरे साल तक पढ़ रहे थे, है ना, तो वो तो बेटा आप बस एक क्विक रिवीजन करेंगे and they are ready for the compartment exam, क्योंकि उन्होंने पहले किया था, वो तो अनफॉर्चुनेटली एग्जाम डे पे कुछ हुआ। लेकिन अब उन बच्चों की बात करते हैं जिन्होंने थ्रू आउट द ईयर उस सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा लाइटली लिया, है ना। तो अब आप अपने आप को पहले एनालाइज करो कि आप खुद इस सब्जेक्ट को अब करने बैठे तो क्या आप अच्छे से कंपार्टमेंट एग्जाम को क्लियर कर लोगे, या आपको ट्यूशन क्लासेस की नीड है, या आप सिर्फ स्कूल टीचर का अगर असिस्टेंस लेते हो, स्कूल में जाते हो, स्कूल टीचर के अंडर आप उनके सुपरविजन में रहकर अगर आपको लग रहा है कि मैं कंपार्टमेंट का एग्जाम क्लियर कर सकता हूँ, तो वो भी बहुत अच्छी बात है, है ना। तो सबसे पहले एक चीज़ सेलेक्ट कर लो, ये नहीं करना ट्यूशन टीचर पे भी जा रहे हैं, स्कूल टीचर पे भी जा रहे हैं, ऐसे नहीं, किसी एक टीचर की ही गाइडेंस के अंडर आपको इस सब्जेक्ट को क्लियर करना है। और अगर आपको लग रहा है नहीं मैं सेल्फ स्टडी कर सकता हूँ तो सेल्फ स्टडी करके कर लीजिए, ठीक है। लेकिन I would suggest you, क्योंकि ये सेकंड अपॉर्चुनिटी है, इसमें हम कोई रिस्क नहीं ले सकते, तो आप किसी ना किसी गाइडेंस तो रखिए। स्कूल की टीचर के पास जा रहे हैं तो वो भी बहुत अच्छी बात है, ट्यूशन टीचर के पास जा रहे हैं तो वो भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आप सबसे पहले एनालाइज करिए कि ट्यूशन क्लासेस की नीड है या नहीं है। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरे को स्कूल टीचर से नहीं पढ़ना है, मुझे ट्यूशन क्लासेस की नीड है, तो बेटा बेस्ट ट्यूशन टीचर ढूंढने की कोशिश कीजिए। अब मैम बेस्ट ट्यूशन टीचर कैसे ढूंढे? बेटा अपने फ्रेंड्स को देखिए जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं, वो कहाँ पर पढ़े थे, ठीक है, उन्होंने कहाँ से कोचिंग क्लासेस ली थी, आप उनसे पूछ सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप ट्यूशन क्लासेस अपने लिए बेस्ट ट्यूशन क्लासेस ढूंढ सकते हैं। दूसरा, अब आपको क्या करना है बेटा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब आप चाहे ट्यूशन टीचर से पढ़ लीजिए या आप स्कूल के टीचर से पढ़ रहे हैं, जिनसे भी आप कंफर्टेबल हैं, आप उन्हें बोलिए कि मुझे चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे दीजिए, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और उनको ये भी बोलिए कि मुझे वेटेज बता दीजिए चैप्टर्स की, है ना। वेटेज तो आप खुद भी चेक कर सकते हैं नेट पे, वेटेज देख लीजिए हर एक चैप्टर की, ठीक है। और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टीचर से बेटा पूछ लीजिए। देखिए टीचर का एक्सपीरियंस ही बहुत बड़ी चीज़ होती है, टीचर्स को पता होता है कौन से चैप्टर से क्या ये दे सकते हैं सीबीएसई वाले, राइट। टीचर से आप पूछ लीजिए कि चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या हैं और उन क्वेश्चंस को लर्न करना शुरू कर दीजिए। मैथ्स के हैं तो प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, थियोरी के हैं तो लर्न करना शुरू कर दीजिए, राइट। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके पास होने चाहिए हर एक चैप्टर के। तो हमें मतलब ये ये तो बहुत ही ज़रूरी है कि हमने इस पर ध्यान देना है। नेक्स्ट, बी रेगुलर। देखिए रेगुलर से क्या मतलब है मेरा? रेगुलर से मतलब है कि आप डेली बैठिए अपनी पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। मैं तो ये बोलूँगी बेटा इस टाइम पे आपको नीड है कम से कम फाइव टू सिक्स आवर स्टडी करने की, हो सके तो इससे ऊपर भी कीजिए, है ना। इस टाइम पे टाइम देख के स्टडी नहीं होनी चाहिए कि हाँ पाँच घंटे हो गए या दो घंटे हो गए मैं थक गई, ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कंपार्टमेंट का एग्जाम है, आपको क्लियर करना है। आप ये सोचो आपको एक दोबारा से मौका मिला है, पूरे साल का सिलेबस लेकिन आपको प्रिपेयर करना है उस एक महीने में, तो सोचो बेटा टाइम तो चाहिए ना। तो फाइव टू सिक्स आवर्स तो मैंने कुछ भी नहीं बोले यहाँ पे। इवन अगर आपको, मैं तो ये बोलूँगी एट टू नाइन आवर्स भी देने पड़े ना, तो बेटा दो बीच में, तो बेटा दो एट टू नाइन आवर्स, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर रेगुलरिटी रखो, ऐसे मत करना कि एक दिन पढ़े बाकी दो दिन नहीं पढ़े, फिर तीसरे दिन पढ़े बाकी के पाँच दिन नहीं पढ़े, फिर दो दिन पढ़े फिर बाकी के तीन दिन नहीं पढ़े, तो ऐसे नहीं करना है। प्लीज़ बी रेगुलर। रेगुलर रहोगे ना बेटा तभी कंपार्टमेंट का एग्जाम क्लियर हो सकता है। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। अगर यहाँ पर कंसिस्टेंसी मिसिंग हुई ना, अगेन आप एक रिस्क लेकर ही पेपर देने जा रहे होगे। तो यहाँ पर बेटा रेगुलर रहना बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट रेगुलर रहने से मतलब मेरा क्या है, देखो आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो, ठीक है, अब आप जितना भी कंटेंट उनका वो पढ़ा रही हैं, ठीक है, डेली बेसिस पे आपको जो भी कंटेंट पढ़ा रही हैं, आप उसी कंटेंट को जाके रिवाइज कर लो घर पर, ठीक है, ट्यूशन से जाते ही। दूसरा, उसको लर्न कर लो अगर वो थियोरी का है, और अगर प्रैक्टिस का है, मतलब प्रैक्टिकल है तो प्रैक्टिस भी कर लो, राइट। तो मतलब सेम डे सब कुछ कर लो कि आप ट्यूशन से होकर आए, ट्यूशन टीचर ने जो भी पढ़ाया आपको या स्कूल टीचर ने जो भी पढ़ाया आज, आप उसको जाके रिवाइज करो, रिवाइज करो, उसे लर्न भी करके ख़त्म कर दो बेटा। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, जैसे वन मंथ का टाइम मिला तो इस वन मंथ को वो कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं कि ट्वेंटी फाइव डेज तो समझ लेते हैं टीचर जो बता रही है, लास्ट के फाइव डेज लर्निंग वर्क के लिए रख देंगे। ऐसे मत करना, ये बिगेस्ट मिस्टेक होती है। आप अभी से ही लर्निंग वर्क स्टार्ट कर दो, जो जो हो रहा है डेली बेसिस पे लर्न करो, उसे डेली बेसिस पे रिवाइज करो, ठीक है। हमें ऐसा नहीं करना कि पच्चीस दिन तो सिर्फ समझने में लगा दिया, पाँच दिन लर्निंग वर्क के लिए रखे, तो वो भी एक कंफ्यूजन माइंड में क्रिएट कर देता है। लर्निंग वर्क की रिटेंशन पावर, आपने कभी सुना होगा बेटा कि मैम हमने लर्न तो किया था, हमसे रिटेन नहीं होती चीज़ें, हमारे माइंड से निकल जाती हैं चीज़ें, हम ज़्यादा रख नहीं पाते अपने माइंड में। तो बेटा ये प्रॉब्लम आपके में ही है। ये प्रॉब्लम क्या है, ये क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि आपने लर्निंग वर्क बहुत ही तेज़ी से करा क्योंकि टाइम कम था, फिर उसके बाद आपने रिवाइज ही नहीं किया। मेरी बात को समझो, जिस चीज़ को हम लर्न करते हैं हम तीन बार उसको रिवाइज कर लेंगे ना, वो बेटा हमारे माइंड में अच्छे से बैठ जाती है, रिटेन हो जाती है। तो रिटेंशन पावर हमें इस टाइम पे भी चाहिए और बहुत ज़रूरी है। तो हमें बेटा साइड बाय साइड ही लर्निंग वर्क भी करते जाना है, साइड बाय साइड ही रिविजन्स भी करते जाना है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि लर्निंग वर्क बाद में ना रहे और रेगुलर रहना बहुत ज़रूरी है। हाँ, एक आधे दिन तबीयत खराब है, नहीं रेगुलर हो पा रहे हो, मतलब एक आधे दिन अगर नहीं करते हो काम तो चलेगा, लेकिन बेटा maintain it on daily basis कि डेली आप अपना कोई भी कंटेंट उठाओ, उसे लर्न करो, ठीक है, प्रैक्टिस करो, ठीक है, ये सब करना है, रेगुलरिटी मेंटेन करनी है। नेक्स्ट, टेस्ट। देखो सिर्फ ये नहीं है लर्न कर लिया, ट्यूशन टीचर ने जो कराया या स्कूल टीचर ने जो कराया बस लर्न कर लिया और हो गया। No, you need to self evaluate yourself. मतलब अपने आप को चेक करो बेटा कि मैंने जो लर्न किया है वो मुझे अब मैं टेस्ट में लिख पा रहा हूँ या नहीं। टेस्ट से घबराओ मत। मैंने बहुत से बच्चों को देखा है टेस्ट होता है ट्यूशन में नहीं आते, है ना, या स्कूल में एब्सेंट हो जाते हैं जिस दिन टेस्ट होता है। तो टेस्ट से भागना नहीं है, you have to face the test, आपको टेस्ट देना है, ठीक है, ताकि आपको पता लगे कि अभी कहाँ पर कमी रह गई है। और अगर आपका मान लो सब कुछ अच्छे से लर्न हो गया, आप टेस्ट में लिखा है, तो एक कॉन्फिडेंस ही बूस्टअप होगा, राइट। तो टेस्ट देने का बेटा कोई बुराई नहीं है, तो टेस्ट दो, जरूर दो, ठीक है। Next, multiple revisions.
देखो जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि लर्निंग वर्क एंड के लिए मत छोड़ना बेटा। बेसिकली क्या होता है, जब हम लर्निंग वर्क करते हैं तो उसके बाद हमें उसको रिविजन्स भी करनी है बार बार। देखो लेट सपोज बेटा फोर डेज हो गए आपको ट्यूशन जाते जाते, ठीक है, डेली बेसिस पे तो आप एक बार उस कंटेंट को देख ही रहे हो, तो फोर डेज आप फिफ्थ डे जब बैठे हो पढ़ाई करने, तो फिफ्थ डे पे आप बाकी के फोर डेज का कंटेंट भी एक बार दोबारा से रिवाइज कर लो, है ना। फिर जब सिक्स्थ डे बैठोगे तो फाइव डेज का कंटेंट आपके पास होगा, फाइव डेज दोबारा से रिवाइज करो उस कंटेंट को। क्या होगा, जब हम किसी चीज़ को बार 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 रिवाइज करते हैं ना, तो उससे हमारी रिटेंशन पावर बढ़ती है माइंड की, मतलब माइंड में वो चीज़ बैठ जाती है, ठीक है। तो ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट बेटा, अब हम बात करेंगे गोल्डन सीक्रेट की, ठीक है। जो मैंने आपको बताया एक टिप मैं आपको लास्ट में बताऊंगी, तो वही टाइम आ गया है। Now it's the time to reveal the golden secret. तो आइए बेटा, हम्म एक्साइटेड तो हो रहे हैं ना जानने में। तो ये वाला जो ऐसा सीक्रेट है ना, कुछ भी नहीं समझ आ रहा, बस ये कर लो, अपनी ट्यूशन टीचर को बोलो ये करा दे। वो क्या है? वो है बेटा previous year papers, previous year compartment papers, ठीक है। प्रीवियस ईयर के कंपार्टमेंट के पेपर कर लो बेटा, फोर टू फाइव ईयर्स के कर लो, दैट्स इनफ, ठीक है। लेकिन उसको अच्छे से समझ के करना, कोई भी क्वेश्चन है उसे अच्छे से समझना, ठीक है, उसका सॉल्यूशन अच्छे से समझना, फिर ही उसे लर्न करना। मैथ्स है तो अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। तो ये गोल्डन टिप है, आप देखोगे इसी से ही आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। मैं आपको ये जो टिप्स दे रही हूँ, मैं सिर्फ आपको पासिंग मार्क्स के लिए नहीं दे रही। हाँ पासिंग मार्क्स आ गए तो तुम ठीक है कंटेंटमेंट में आ जाना, हाँ मुझे तो अच्छा हो गया चलो कंपार्टमेंट क्लियर हो गई। नो, मैं आपको बता रही हूँ कि आपको अच्छा स्कोर भी कैसे करना है, तो उसके लिए बेटा प्रीवियस ईयर के कंपार्टमेंट के पेपर्स कर लो रियली। और अगर और अच्छा करना है तो मैंने क्या बताया, important question of every chapter, important questions of every chapter. So आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए बेटा आपको ये गोल्डन सीक्रेट कैसा लग रहा है, ठीक है। और इस टाइम पे आपको और भी कोई अगर क्वेरी है रिगार्डिंग योर कंपार्टमेंट तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारी जो टीम है वो डेफिनेटली आपको रिप्लाई करेगी एज सुन एज पॉसिबल। और अगर आप कोई और भी प्रॉब्लम अगर इस टाइम पे फेस कर रहे हैं, आप कोई पर्टिकुलर वीडियोस चाहते हैं कि हम लोग आपके लिए बनाएं, तो आप प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम बिल्कुल ट्राई करेंगे आपके अकॉर्डिंग आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करने की। तो यहाँ पर गाइज आशा करती हूँ कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप भी सेम फील कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। और यस, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, link is in the description. Telegram channel पे बेटा हम सारे नोट्स वगैरह आपको भेजते रहते हैं, शेयर करते रहते हैं जो भी हम अपनी क्लास में बताते हैं। तो यहाँ पर होप करती हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ। यहाँ पर सेशन को एंड करना चाहती हूँ बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय श्री श्याम।